नीती वचन 31 अध्या 21 से 31 तक वो अपने घराने के लिए हिम से नहीं डरती क्योंकि उसके घर के सब लोग लाल कपड़े पहिंते हैं, वो तकी बना लेती है, उसके वस्त्र सुक्षम सन और बैंजनी रंग के होते हैं, जब उसका पती सभा में देश के पुरणियों के संग ब बेचती है और व्यापारी को कमरबन देती है, वो बल और प्रताप का पहिरावा पहिने रहती है, और आने वाले काल पर हसती है, वो बुद्धी की बात बोलती है और उसके वचन कृपा की शिक्षा के अनुसार होते हैं, वो अपने घराने के चाल चलन को ध्यान से देखती और अपनी रोटी बिना परिश्रम नहीं खाती। उसके पुत्र उठ उठकर उसको धन्य कहते हैं। उसका पती भी उठकर उसकी ऐसी प्रशनसा करता है। प्रशनसा होगी। प्रकाशत वाक्य 21 अध्याई एक से 27 तक। नया आकाश और नई पृत्वी। फिर मैंने नए आकाश और नई पृत्वी को देखा क्योंकि पहला आकाश और पहली पृत्वी जाती रही थी और समुंद्र भी न रहा। फिर मैंने पवित्र नगर नए प्रुशलेम को स्वर्ग से परमेश्वर के पास से उतरते देखा। वो उस दुलिन के समान थी जो अपने पती के लिए सिंगार किये हुए। फिर मैंने सिंहासन में से किसी को उन्चे शब्द से कहते हुए सुना। देख परमेश्वर का डेरा मनुश्यों के बीच में और वे उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा वो उनकी आँखों से सब आसू पोंच डालेगा और इसके बाद मृत्यों न रहेगी और न शौक न विलाप न पीडा रहेगी पहली बाते जाती रही। जो सिहासन पर है फिर उसने मुझसे कहा ये बाते पूरी हो गई है मैं अलफा और उमेगा आदी और अंत हूँ मैं प्यासे को जीवन के जल के सोते में से सेंत मेंत पिलाऊंगा जो जै पाए वही इन वस्त्वों का वारिस होगा और मैं उसका परमेश्वर होँगा और वो मेरा पुत्र होग परन्तु डर्पो को और विश्वासियों और घिनोनों और हतियारों और व्यविचारियों और टोनों और मूर्ति पूजकों और सब जूटों का भाग उस जील में मिलेगा जो आग और गंदक से जलती रहती है ये दूसरे मृत्यू है नया यरुशलेम फिर जिन साथ स्वर बाते करके कहा इधर आ मैं तुझे दुलहिन अर्थात मेमनी की पत्नी दिखाऊंगा तब वो मुझे आत्मा में एक बड़े और उंचे पहाड़ पर ले गया और पवुत्र नगर यरुशलेम को स्वर्ग से परमेश्वर के पास से उतरते दिखाया परमेश्वर की महिमा उ उसकी जोती बहुत थी बहुमुल्य पत्थर अर्थात बिल्लोर के समान यशब की तरह स्वच थी उसके शहरपना बड़ी उंची थी और उसके बारव फातक और फातकों पर बारव स्वर्गदूत थे और उन फातकों पर इसराइलियों के बारव गोत्रों के नाम लिखे थ पूर्व की और तीन फाटक, उत्तर की और तीन फाटक, दक्षन की और तीन फाटक और पश्च्रिम की और तीन फाटक थे नगर की शहरपना की बारह नीवे थी और उन पर मेमने के बारह प्रेरितों के बारह नाम लिखे थे जो मेरे साथ बाते कर रहा था उसके पास नगर और उसके फाटकों और उसकी शहरपना को नापने के लिए एक सोने का गस था, वह नगर वर्गाकर बसा हुआ था, और उसकी लंबाई चोड़ाई के बराबर थी, और उसने उस गस से नगर को नापा, तो साड़े साथ कौस का निकला, उसकी लंबाई और चोड़ाई और उंचाई बराबर थी, उसने उसके शहरपना को मनुश्य के अर्थात स्वर्दूत के नाप से नापा तो 144 हाथ निकली उसकी शहरपना यशप की बनी थी और नगर ऐसे शुद्ध सोने का था जो स्वच कांच के समान हो उस नगर की नीवे हर प्रकार के बवमुल्य पत्थरों से सवारी हुई थी पहली नी व्यशप की दूसरी नील मनी की तीसरी लालडी की चौथी मरकत की पांच वी गोमेदक की छट वी मानक्य की साथ वी पित्मनी की आठ वी पिरोज की नव वी पुखराच की दस वी लहसनी एल की ग्यारह वी धुम्रकांत की और बारह वी याकूत की 12 फाटक 12 मोतियों के थे एक एक फाटक एक एक मोति का बना था नगर की सडक स्वच काँच के समान शुद्ध सोने की थी मैंने उसमें कोई मंदीर न देखा क्योंकि सर्वशक्तिमान प्रभू परमेश्वर और मेमना उसका मंदीर है उस नगर में सूर्य और चांद के उज्याले की अवश्यक्ता नहीं क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उज्याला हो रहा है और मेमना उसका दीपक है जाती जाती के लोग उसकी जोती में चले फिरेंगे और पृत्वे के राजा अपने अपने तेज का सामान उसमें लाएंगे, उसके फाटक दिन को कभी बंद न होगे और रात वहां न होगी लोग जाती जाते के तेज और वैभव का सामान उसमें लाएंगे परन्तु उसमें कोई अपवित्र वस्तू या गृनित काम करने वाला या जूट का गड़ने वाला किसी रिती से प्रवेशन करेगा पर केवल वे लोग जिनके नाम मेमने के जीवन के पुसक में लिखे हैं। नहेमिया 11 अध्याई 22 से 36 तक जो लेवे यरुशले में रहकर परमेश्वर के भवन के काम में लगे रहते थे उनका मुखिया आसाप के वन्ष के गवईयों में का उज्जी था जो बानी का पुत्र था यह हश्बिया का पुत्र यह मतन्या का पुत्र और यह हश्बिया का था क्योंकि उनके विशे राजा की आग्या थी और गवईयों के प्रतिदिन के प्रयोजन के अनुसा ठीक प्रभंद था प्रजा की सब काम के लिए मश्बिया जो यहुदा के पुत्र जेर्ह के वन्ष में था वह राजा के पास रहता था बच गए गाव और उनके खेत उसके गाव में रहते थे फिर येशु मोलादा बेत पेलेत हसर शुवाल और बिर्शेबा और उसके गाव में और सिकलग और मकोना और उनके गाव में इन्नीमोन सोरा यर्मूत जानोह और अदुल्लाम और उनके गाव में लाकिश और उसके खेतों में अजेका और उसके ग गावों में वे बिर्शेबा से ले हिन्नोम की तराई तक डेरे डाले हुए रहते थे बीन्यामिनी गेबा से लेकर मिकमश, अय्या और बेतेल और उसके गावों में अनातोत, नोब, अनन्याह, हासोर, रामा, गित्तेम, हादिद, सबावीम, नबलत, लोध, ओनों और कारिगरों की तराई तक रहते थे यहुदा के कुछ लेवियों के दल बीन्यामिन के प्रांतों में बस गए नहिम्या बारा अध्या एक से सैंतालिस तक जो याजक और लेविय शाल्तियल के पुत्र जरुबाबल और येशु के संग यरुशलीम को गए थे वे ये थे सरायाह यर्मियाह एजरा अमरयाह मल्लू खत्तू शकनयाह रहूम मरे मोत इदो गिन्तोई अभियाह मियामिन मादियाह बिलगा शमायाह यो आरिब यदायाह सल्लू आमोक हिल्कियाह और यदायाह येशु के दिनों में याजको और उनके भाईयों के मुख्य मुख्य पुरुष ये ही थे फिर ये लेव्य गए येशु बिनुई कदमी एल शेरेबियाह यहुदा और वो मतन्याह जो अपने भाईयों समे धन्यवाद के काम पर ठहराया गया था उनके भाई बकबुकिया और उन्नों उनके सामने अपनी अपनी सेवकाई में लगे रहते थे येशु से योयाकिम उद्पन हुआ और योयाकिम से एलियाशिब और एलियाशिब से योयादा और योयादा से योनतान और योनतान से यद्दू उद्पन हुआ योयाकिम के दिनों में ये याजक अपने पीतरों के घराने के मुख्यम पुरुश थे मिन्यामिन के मोदिया का पिल्ते बिल्गा का शम्मु शमाया का योहानातान योयारिप का मतने यदाया का उज्जी सल्ले का कल्ले आमों का अबेर इल्क्या का हश्बिया और यदाया का नतनेल इल्याशिब योयादा योहानान और यद्धू के दिनों में लेवे पीतरों के घरानों के मुख्यम पुरुशों के नाम लिखे जाते थे और दारा फार्जी के रज्य में याजकों के भी नाम लिखे जाते थे जो लेविय पीतरों के घरानों के मुख्य पुरुश थे उनके नाम एलियाशिप के पुट्र योहनान के दिनों तक इतिहास की पुस्थक में लिखे जाते थे लेवियों के मुख्य पुरुष ये थे अर्थात हशबियाह शेरेबियाह और कदमियल का पुत्र येशु और उनके सामने उनके भाई परमेश्वर के भक्त दाउद के आगया के अनुसार आमने सामने स्तुती और दन्यवाद करने पर न्यूक्त थे मतनियाह, बक्बुकियाह, उबदियाह, मशुलाम, तलमोन और अकूब फाटकों के पास के भंडारों का पहरा देने वाले द्वार पाल थे योयाक्यम के दिनों में जो योसादा का पोता और येशु का पुत्र था और नहेमिया, अधिपती और एजरा, याजक और शास्त्र के दिनों में ये ही थे यरुशलेम की शहरपना की प्रतिष्टा के समय लेविय अपने सब स्थानों में ढूंडे गए कि यरुशलेम को पहुंचाए जाए जिससे आनन और धनिवाद करके और जांच सारंगी और विर्णा बजा कर और गा कर उसकी प्रतिष्टा करे तो गवयों के संतान यरुशलेम के चारो और के देश से और नतोपातियों के गावों से और बेत गिलगाल से और गेबा और अजमाबेत के खेतों से इखटे हुए क्योंकि गवईयों ने यरुशलेम के आसपास गाउ बसा लिये थे तब याजकों और लेवियों ने अपने अपने को शुद किया और उन्होंने प्रजा को और फाटको और शेहरपना को भी शुद किया तब मैंने यहुदी हाकिमों का शेहरपना पर चढ़ा कर दो बड़े दल टहराए जो दनेवात करते हुए धूमधाम के साथ चलते थे इन में से एक दल तो दक्षन की और अर्थात कोड़ा फाटकी और शेहरपना के उपर उपर से चला और उसके पीछे पीछे ये चले अर्थात होशायाह और यहुदा के आधे हाकिम और अजरियाह एजरा मशुलाम यहुदा बीनियामिन शमायाह और यर्मियाह और याजकों के कितने पुत्र तूरिया लिये हुए अर्था जकरिया जो योहानान का पुत्र था ये शमाया का पुत्र ये मतनिया का पुत्र ये मिकाया का पुत्र ये जकूर का पुत्र ये आसाप का पुत्र था और उसके भाई शमायाह अजुरेल मिल्लेई गिल्लेई माए नतनेल यहुदा और हनानी परमेश्वर के भग दाउद पूर की सीड़ी पर चड़ शहरपना की उंचाई पर से चल कर दाउद के भवन के उपर से होकर पूरब की और जल फाटक तक पहुंचे धन्यवात करने और धूमधाम से चलने वालों का दूसरा दल और उनके पीछे-पीछे मैं और आधे लोग उनसे मिलने को शहरप पनातक और एप्रेम के फाटक और पुराने फाटक और मचली फाटक और हननेल के गुमट और हम मोआ नामक गुमट के पास से होकर भेड फाटक तक चले और पहरूँ के फाटक के पास खड़े हो गए तब धन्यवात करने वालों के दोनों दल और मैं और मेरे साथ आधे हाक किम परमेश्वर के भवन में खड़े हो गए और एलिया कम मासययाह मीनिया मिकाययória डियो इनने जकरिया और हनन्या नामक्याजकतूर्यां लिए हुए थे मासययाह शमययाह इलिया 파ुष crime यहो हानान मल्किया है इलाम और एचेर खड़े हुए थे और गवेये जिनका मुख्या ये जरिहियाह था वो उंचे स्वर से गाते बजाते रहे उसी दिन लोगों ने बड़े-बड़े मेल बली चड़ाए और आनन्द किया क्योंकि परमेश्वर ने उनको बहुत ही आनन्दित किया था स्त्रियों ने और बाल बच्चों ने भी आनन्द किया यरुश्यलेम के आनन्द की ध्वनी दूर दूर तक फैल गई उसी दिन खजानों के उठाई हुई भेंटों के पहली पहली उपज के और दश्मानशों की कोटरियों की अधिकारी टहराए गए कि उनमे नगर नगर के खेतों के अनुसार उन वस्तू का जमा करे जो व्यवस्था के अनुसार याजको और लेवियों के भाग में की थी क्योंकि यहुदी उपस्थित याजको और लेवियों के कारण आनन्दित थे इसलिए वे अपने परमेश्वर के काम और शुदता के विशय चौकसी करते रहे और गवईये और द्वारपाल भी दाउद और उसके पुत्र सुलेमान के आग्या के अनुसर वैसा ही करते रहे प्राचन काल अर्था दाउद और आसाप की दिनों में तो गवईयों के प्रधान थे और परमेश्वर की सुती और जन्यवात की गीत ग के अन्श पवित्र करके देते थे